दोस्तों, यदि आप भी लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं और आपके पास एक LIC पॉलिसी है, तब आपके लिए सबसे बेस्ट यही रहेगा कि आप कहीं और से लोन न लेकर अपने LIC पॉलिसी पर ही लोन ले लें, जिसका ब्याज दर काफ़ी कम होता है और ये बिल्कुल आराम से मिल भी जाता है। यदि आप कहीं और से लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो उसका ब्याज दर भी काफ़ी होगा और लोन आपको जल्दी मिलेगा भी नहीं। जबकि यदि आप अपने LIC पॉलिसी पर लोन लेते हैं तो दो से तीन दिनों के अंदर ही लोन का अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में जमा हो जाता है। तो आज मैं आप लोगों को lic loan के बारे में पूरा विस्तार से बताने वाला हूँ कि lic loan किसको मिल सकता है, कितना मिल सकता है तथा अपने LIC पर लोन लेने के लिए हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत पड़ेगी और lic loan के ऊपर कितना ब्याज लगता है, किस हिसाब से लगता है और lic loan का लिया हुआ पैसा कब कब और किस हिसाब से जमा करना है। यानी यदि आप इस video को पूरा देख लेते हैं तो lic loan से संबंधित किसी और video को देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अभी हाल ही फ़िलहाल में मैंने अपने LIC पॉलिसी पर लोन लिया है, तो उसी के आधार पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने LIC पॉलिसी पर लोन किस तरह से ले सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
दोस्तों, subscribe कीजिए हमारे चैनल को और साथ ही बेल आइकन दबाइए ताकि आपको हमारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी video के नोटिफिकेशन मिलते रहें सबसे पहले।
दोस्तों, आप अपने LIC पॉलिसी पर लोन तभी ले सकते हैं जब आपका LIC पॉलिसी तीन साल पुराना हो, यानी LIC पॉलिसी लेने के तीन साल बाद ही लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और LIC का प्रीमियम रेगुलर जमा होना चाहिए। यदि आपके LIC का प्रीमियम सही प्रकार से जमा नहीं है तब आपको LIC से लोन नहीं मिल पाएगा। यदि आप किसी बैंक से लोन लेने जाते हैं तो वहाँ पर आपका क्रेडिट स्कोर देखा जाता है, जबकि अपने LIC पॉलिसी से लोन लेने पर क्रेडिट स्कोर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। केवल आपका LIC का ओरिजिनल बॉन्ड पेपर गिरवी के तौर पे रखा जाएगा और आपको आपके LIC पॉलिसी पर लोन मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि हमें अपने LIC पॉलिसी पर कितना लोन मिल सकता है। जब हमारी LIC पॉलिसी को तीन साल पूरे हो जाते हैं या फिर उससे ज़्यादा हो जाता है तो हमने उतने समय में अपने LIC का कितना प्रीमियम जमा किया है, उतने प्रीमियम का लगभग पचासी परसेंट हमें लोन के तौर पे मिल जाता है। हालांकि आपके LIC पॉलिसी पर आपको कितना लोन मिलेगा इसकी सही जानकारी के लिए आपको अपने LIC ऑफिस जाना है और वहाँ पे आपको अपने LIC पॉलिसी का लोन वैल्यू निकलवाना पड़ेगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि आपके LIC पॉलिसी पर कितना लोन मिल सकता है।
जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने अपने LIC पॉलिसी का लोन वैल्यू सर्टिफिकेट निकलवाया है, जिसमें कि मेरे LIC पॉलिसी का पूरा डिटेल दिया हुआ है। यहाँ सबसे ऊपर में आप देखेंगे तो पॉलिसी होल्डर का नाम है, उसके नीचे है पॉलिसी नंबर। जब हमने पॉलिसी लिया था वो डेट यहाँ पे शो हो रहा है। ये नीचे में पॉलिसी होल्डर का डेट ऑफ बर्थ है और उसके नीचे है पॉलिसी का प्रीमियम। ये है पॉलिसी का टेबल नंबर। और यदि आप साइड में देखेंगे और इस साइड में यहाँ पे दिया हुआ है पॉलिसी का मैच्योरिटी डेट कि हमारे LIC पॉलिसी का मैच्योरिटी कब है। ये है हमारे पॉलिसी का टेन्योर। हमारा जो पॉलिसी है वो हाफ ईयरली है। और यहाँ पे देखिए, ये है हमारे मेन काम की बात, हमारे LIC पॉलिसी का ये है सरेंडर वैल्यू और इसके नीचे में यहाँ पे दिया हुआ है लोन वैल्यू। ये लोन वैल्यू हमारे LIC पॉलिसी के सरेंडर वैल्यू का 90% होता है, यानी हमारे इस LIC पॉलिसी पे एक लाख तीन हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपया लोन के तौर पे मिल सकता है। अब बात करते हैं LIC loan पर ब्याज कितना और कैसे देना पड़ता है। कुछ महीनों पहले तक LIC loan लेने पर टेन परसेंट का वार्षिक इंटरेस्ट लगता था, लेकिन अभी LIC loan पर ब्याज दर घटकर नौ परसेंट सालाना हो गया है। लेकिन प्रत्येक छः महीने पे LIC loan का ब्याज जमा करना पड़ता है। जैसे कि यदि आप अपने LIC पॉलिसी से एक लाख रुपए लोन लेते हैं, तब एक लाख का नौ परसेंट सालाना ब्याज दर के हिसाब से ब्याज होता है नौ हज़ार रुपया, जिसे दो भाग में जमा करना पड़ता है। जैसे ही लोन को छः महीना होगा तब हमें पैंतालीस सौ रुपया जमा करना पड़ेगा। यदि आप लोन का ब्याज प्रत्येक छः महीने में जमा नहीं करते हैं तो उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज लगना शुरू हो जाएगा, यानी LIC loan पर छः महीने पर ही चक्रवृद्धि ब्याज लग जाता है। तो इस बात का आप लोगों को खास ध्यान देना है। अब बात करते हैं कि LIC loan लेने के लिए हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले नंबर पे हमें अपने LIC पॉलिसी का ओरिजिनल बॉन्ड पेपर चाहिए। बॉन्ड पेपर का जीरोक्स रहेगा तो काम नहीं बनेगा, क्योंकि ओरिजिनल बॉन्ड पेपर गिरवी के तौर पे रखा जाता है। दूसरे नंबर पे चाहिए बैंक के पासबुक का फ़ोटो कॉपी। यदि आपके पास बैंक के पासबुक का फ़ोटो कॉपी नहीं है तो आप अपने बैंक खाते का एक कैंसिल चेक दे सकते हैं, जिसमें कि अकाउंट होल्डर का नाम, खाता संख्या तथा आईएफएससी कोड छपा होना चाहिए। दोनों में से केवल एक ही चाहिए, पासबुक या फिर चेकबुक। तथा तीसरे नंबर पे चाहिए आपके आधार कार्ड का फ़ोटो कॉपी या फिर कोई भी एक आईडी प्रूफ। उसके बाद आप LIC ऑफिस से लोन वाला फॉर्म लेकर उसे सही प्रकार से भर दीजिए।
फॉर्म को भरना बिल्कुल आसान है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि फॉर्म को किस तरह से भरना है। इसमें सबसे पहले यहाँ पे आपको LIC होल्डर का नाम लिख देना है। उसके बाद नीचे दिया है पता, तो इसमें आपको अपना पूरा पता लिख देना है। नीचे लिखा है दिनांक, तो जिस डेट में आप LIC के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यानी ये फॉर्म भरकर जिस डेट में LIC ऑफिस में जमा करेंगे उस डेट को यहाँ पे लिख देना है। आपका LIC पॉलिसी LIC के किस शाखा में है उस शाखा का नाम यहाँ नीचे में लिख देना है। यहाँ लिखा है पॉलिसी संख्या, तो यहाँ पे आपको अपना LIC पॉलिसी नंबर लिख देना है। नीचे लिखा है मेरी उक्त पॉलिसी पर, तो यहाँ पे आपको जितना भी लोन चाहिए, यानी जो आपने अपने LIC पॉलिसी का लोन वैल्यू सर्टिफिकेट निकलवाया था, उस लोन वैल्यू सर्टिफिकेट में आपके LIC पॉलिसी पर कितना लोन मिल सकता है, जितना भी उसमें लिखा होगा उतना आप लोन ले सकते हैं या फिर उससे कम ले सकते हैं। और यदि मान लीजिए आपको ये पता नहीं है कि आपके LIC पॉलिसी के ऊपर आपको कितना लोन मिल सकता है, तो इसमें लिख देना है अधिकतम, केवल अधिकतम लिख देना है बस। जितना भी आपके LIC पॉलिसी पर लोन मिलना चाहिए उतना लोन ऑटोमेटिक आपके खाते में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ नीचे में कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, यानी लोन के बारे में पूरा ब्यौरा दिया हुआ है कि लोन लेने से लेकर जमा करने तक आपको किन किन बातों का ध्यान देना है। इसे आप अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिए। उसके नीचे दिया है भवदी, तो इन दोनों जगहों पे आपको अपना सिग्नेचर करना है और सिग्नेचर वही करना है जो आपके LIC पॉलिसी में होगा। उसके बाद पेज को हम पलटी करेंगे तो यहाँ पे आपको एक रुपये का रेवेन्यू टिकट लगा देना है और यहाँ पे केवल एक सिग्नेचर करना है। हालांकि दो दिया हुआ है लेकिन दो सिग्नेचर करने की ज़रूरत नहीं है, केवल एक ही सिग्नेचर कर दीजिए, बस हो जाएगा, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम लिखना है, यानी पॉलिसी होल्डर का पूरा नाम। उसके बाद यहाँ पे पॉलिसी संख्या लिखना है, नीचे में स्थान, दिनांक, महीना, ये सब लिख देना है और फिर से यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर कर देना है। यहाँ दिया है साक्षी, तो साक्षी के तौर पे आपको अपने एजेंट का सिग्नेचर कराना है। यदि आप अपने एजेंट का सिग्नेचर नहीं करा पाते हैं तो LIC ऑफिस में ही कोई एजेंट मिल जाएगा, उससे आप यहाँ पे उसका नाम, पद, पता तथा सिग्नेचर ये सब करा लीजिए। बस आपको इस फॉर्म में इतना ही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है।
इसके अलावा यदि आप अपने LIC पॉलिसी से पहली बार लोन ले रहे हैं तब आपको एक एन फॉर्म भी भरना पड़ेगा, जो कि LIC ऑफिस से ही मिल जाएगा। और आधार कार्ड तथा पासबुक के फ़ोटो कॉपी के ऊपर आपका सिग्नेचर होना अनिवार्य है। तो फॉर्म को सही प्रकार से भरकर उसके साथ LIC का original bond paper, Aadhaar card का जीरोक्स, पासबुक का जीरोक्स, एनईएफटी फॉर्म सभी को एक साथ पिन करके LIC ऑफिस में जमा कर दीजिए। LIC ऑफिस में फॉर्म को जमा करने के बाद केवल दो से तीन दिनों के अंदर ही लोन का पैसा आपके बैंक खाते में जमा हो जाएगा। वैसे जब मैंने LIC से लोन के लिए अप्लाई किया था तब lic loan का पैसा मेरे खाते में अगले ही दिन आ गया था। लोन लेने के बाद अब बारी आती है लोन का पैसा जमा करने की। वैसे तो lic loan का ब्याज हर छः महीने पे जमा करना पड़ता है, लेकिन लोन का जो मूलधन है उस पैसे को आप जब चाहें तब जमा कर सकते हैं। और यदि मान लीजिए आपके पास उतना पैसा नहीं हो पाता है कि आप लोन का पैसा जमा कर पाएँ, तब भी कोई दिक्कत नहीं। जब आपके LIC का मैच्योरिटी पूरा होगा तो मैच्योरिटी पूरा होने के बाद जो भी अमाउंट बनेगा उस अमाउंट में से लोन का पैसा काट कर बाकी पैसा जो भी बचेगा आपके बैंक खाते में जमा कर दिया जाएगा। LIC loan का पैसा या ब्याज दोनों को ही ऑनलाइन तथा ऑफलाइन यानी LIC ऑफिस दोनों ही तरीके से जमा कर सकते हैं। जब आप LIC loan का पूरा पैसा जमा कर देंगे तब आपको आपके LIC पॉलिसी का ओरिजिनल बॉन्ड पेपर वापस कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, इसी तरीके से आप लोग अपने LIC पॉलिसी पर बहुत ही कम ब्याज दर पर और जल्द से जल्द लोन ले सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाले video में। video देखने के लिए धन्यवाद।